बड़ा सवाल ये कि छत्तीसगढ़ में जल थल नभ में विकास की बयार बहाने का दावा करने वाले रमन सिंह कहां चूक गए?
रमन सिंह जनता की से कनेक्ट नहीं हो रहे थे इस इशू पर। जनता के बीच में क्या चल रहा था उससे अपने आप को जोड़ नहीं पा रहे थे।
रमन सरकार क्यों हारी? किसानों की नाराजगी। दो हज़ार तेरह के विधानसभा चुनाव में धान का समर्थन मूल्य इक्कीस सौ करना और तीन सौ रुपए का बोनस देने का वादा रमन सिंह पूरा नहीं कर पाए। किसानों की खुदकुशी भी उनके खिलाफ गई। बेलगाम नक्सलवाद रमन सिंह सरकार को भारी पड़ा। Congress ने इसे नाकामी की तरह भुनाया। दो हज़ार अठारह में बनी छत्तीसगढ़ की नई शराब नीति खिलाफ गई। गांव से लेकर शहर तक महिलाओं ने इसका जबरदस्त विरोध किया। S C S T act और आरक्षण पर मोदी सरकार के रुख से सवर्ण नाराज हुए और Congress के पाले में आ गए। रमन सरकार के विकास के दावे मीडिया में ज्यादा चमके, हकीकत में कम, और इसलिए दो हज़ार तेरह में जिताने वाला विकास का दांव इस बार उल्टा पड़ गया।
विकास हुआ है पिछले पंद्रह साल में, लेकिन लोग की अपेक्षाएं बढ़ती है। जब सत्ता में आप रहते हैं तो आपकी जनता की अपेक्षा बढ़ती है। उस अपेक्षा बढ़े हुए अपेक्षा के तुलनात्मक जो है रमन सिंह खरे नहीं उतरे।
छत्तीसगढ़ में Congress की जीत और BJP की हार के लिए अजीत जोगी बड़ी वजह बने। छत्तीसगढ़ में BJP का सवर्णों के साथ साथ एस सी एस टी में भी बड़ा जनाधार था। अजीत जोगी और बी एस पी के गठबंधन ने इस वोट बैंक को BJP से छीन लिया, जिससे रमन सिंह सरकार की कुर्सी उखड़ गई। Bureau report, Zee Media.